नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में pramey 6.5 का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, यदि एक त्रिभुज का एक कोण दूसरे त्रिभुज के एक कोण के बराबर हो तथा इन कोणों को अंतर्गत करने वाली भुजाएं समानुपाती हो तो दोनों त्रिभुज समरूप होते हैं। देखिए मान लेते हैं ए बी सी और डी ई एफ ये दो त्रिभुज दिया हुआ है, ठीक है। इसमें क्या कहता है, यदि एक त्रिभुज का एक कोण, मान लेते हैं कोण ए कोण डी के बराबर है, ठीक है। देखिए इसमें दिया क्या है, इसको इस प्रकार लिखना है, त्रिभुज ए बी सी तथा डी एफ में कोण ए कोण डी के बराबर है तथा ए बी बट्टा डी बराबर ए सी बट्टा डी एफ, ये समान अनुपात में दिया हुआ है, ठीक है। तो सिद्ध करना है कि त्रिभुज ए बी सी और डी ई एफ ये दोनों त्रिभुज समरूप है, ठीक है। तो देखिए इसमें रचना करेंगे। देखिए बिंदु P और Q इस प्रकार लेंगे, इसको मिला देंगे, ठीक है, है ना। देखिए ए बी के बराबर डी पी ले लिए, ठीक है, मान लिए, और ए सी के बराबर डी क्यू ले लिए और पी क्यू को मिला लिए। तो देखिए रचना में इस प्रकार लिखना है। देखिए बिंदु P और Q इस प्रकार लिया कि ए बी बराबर डी पी तथा ए सी बराबर डी क्यू हो और साथ ही पी क्यू को मिलाया, ठीक है। देखिए पी क्यू को मिला लिए। अब देखिए इसका प्रमाण दिखाते हैं, प्रमाण अथवा उपपत्ति लिख सकते हैं। तो देखिए प्रमाण, देखिए इसमें दिया क्या है, ए बी बट्टा डी बराबर ए सी बट्टा डी एफ, ये दिया हुआ है, ठीक है, ये दिया है। अब देखिए इसके बदले में इतना बराबर इतना, या हम लिख सकते हैं ए बी। देखिए रचना में क्या किए, ए बी के बराबर डी पी लिए, तो ए बी के जगह लिख देंगे डी पी और ये डी को डी को डी रहने देंगे, ठीक है। और ए सी के बराबर लिए डी क्यू, तो ए सी के जगह लिख देंगे डी क्यू, ठीक है, बट्टा डी एफ। आप यहाँ चाहे तो कारण दे सकते हैं, चूंकि ए बी बराबर डी पी तथा ए सी बराबर डी क्यू, रचना से, ये रचना से किया।
चाहे तो इसको लिख सकते हैं, इसको नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखिए इस त्रिभुज में देखिए डी पी बट्टा डी और डी क्यू बट्टा डी एफ ये समान अनुपात में ये दोनों भुजाएं विभाजित हो रहा है, इसका मतलब पी क्यू और ई एफ समांतर होगा। देखिए आप कहेंगे प्रमेय 6.2 में हम लोग सिद्ध किए थे कि डी पी बट्टा पी या तो डी पी बट्टा डी है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। अगर शुरू से मेरा वीडियो देखते आ रहे हैं तो इस चीज़ को समझने में आपको कोई दिक्कत नहीं, इसमें भी कारण वही होगा, इसका भी कारण वही देंगे। अर्थात इसका मतलब पी क्यू समांतर ई एफ होगा, ठीक है। इस प्रकार अगर दोनों भुजाएं समान अनुपात में विभाजित हो रहा है तो ये दोनों रेखाएं समांतर होगा। यहाँ कारण दे सकते हैं pramey 6.2 से या थेल्स प्रमेय के विलोम से, ठीक है। अब देखिए ये दो रेखाएं समांतर हो गया, जब ये सिद्ध हो गया तो देखिए कौन पी और कौन ई बराबर होगा, क्योंकि समांतर है, ये क्या है संगत कोण, ठीक है। क्या लिखे, इसलिए कोण पी बराबर कोण ई, यहाँ कारण देंगे संगत कोण, ये बराबर है क्योंकि संगत कोण है, क्योंकि दोनों रेखाएं समांतर है। और कोण यू कोण एफ के बराबर होगा, सॉरी कोण क्यू, देखिए तथा कोण क्यू बराबर कोण एफ, कोण क्यू कोण एफ के बराबर, ये हो गया सिद्ध। यहाँ भी कारण देंगे संगत कोण, ठीक है। इसको बोल देते हैं समीकरण एक और इसको बोल देते हैं समीकरण दो। अब देखिए, अब देखिए, देखिए ए बी सी और डी पी क्यू ये दोनों त्रिभुज में देखिए ए बी बराबर डी पी, कहाँ से, रचना से, ठीक है, इसका कारण देंगे रचना से। और देखिए कोण ए बराबर कोण डी, ये दिया है, ठीक है, ये दिया हुआ है। देखिए सॉरी ए सी बराबर ए सी बराबर डी क्यू, इसका भी कारण देंगे रचना से। अब देखिए ये दोनों त्रिभुज में ये भुजा इसके बराबर, ये कोण इसके बराबर, ये भुजा इसके बराबर, इसका मतलब ए बी सी और डी पी क्यू ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गया, ठीक है। अतः त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम होगा त्रिभुज डी पी क्यू के, किस नियम से, तो यहाँ कारण देंगे एस ए एस, नियम से, ठीक है। ये दोनों त्रिभुज जब सर्वांगसम हो गया तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कोण बी, इसलिए कोण बी बराबर कोण पी, कोण बी और पी बराबर होगा। यहाँ कारण देंगे C P C T, corresponding parts of congruent triangle, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग बराबर होता है। जब दो त्रिभुज सर्वांगसम हो गया तो आप जो भी सोच सकते हैं सभी चीज बराबर, कोण बराबर, भुजा बराबर, आप जो कुछ सोच सकते हैं सब चीज बराबर हो जाएगा। कोण सी बराबर कोण, कौन सी, देखिए ये बीच वाला अक्षर से बनने वाला कौन, तो इसका भी बीच से अक्षर बनने वाला कौन, इस चीज को आपको ध्यान रखना होगा। सर्वांगसमता नियम के बारे में अगर आप डिटेल से वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के प्ले लिस्ट पर जाके देख सकते हैं, या तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप कमेंट कीजिएगा तो। देखिए कौन सी, ये अंतिम अक्षर से बनने वाला भुजा सी और ये अंतिम अक्षर से बने क्यू, तो कौन सी कौन क्यू के बराबर, ठीक, इसका भी कारण देंगे सी पी सी टी। अब इसको बोल देते हैं समीकरण तीन और इसको बोल देते हैं समीकरण चार। अब देखिए कौन बी कौन पी के बराबर है और कौन सी कौन क्यू के बराबर, प्रूव हो गया या सिद्ध हो गया। लेकिन पी और ई तो बराबर है और क्यू और देखिए क्यू और एफ भी बराबर है, तो समीकरण देखिए समीकरण एक दो और तीन चार से हम क्या कर सकते हैं, देखिए समीकरण एक दो तीन तथा चार से, चार से क्या कहेंगे, देखिए पी ई के बराबर है और यहाँ देखिए पी के बराबर बी भी है, देखिए यहाँ पी के बराबर ई है और यहाँ देखिए पी के बराबर बी है, इसका मतलब बी और ई बराबर लिख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए पी, देखिए पी किसके बराबर, बी के बराबर और पी ई के बराबर है, ई इसका मतलब देखिए बी और ई बराबर, तो यहाँ से लिखेंगे कौन बी बराबर कौन ई, ठीक है। अब देखिए, देखिए क्यू एफ के बराबर है और यहाँ देखिए क्यू सी के बराबर है, यहाँ से लिखेंगे कौन सी कौन एफ के बराबर, ठीक। देखिए यहाँ कौन क्यू किसके बराबर, एफ के बराबर है और यहाँ देखिए क्यू सी के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ से क्या लिख सकते हैं, देखिए कौन एफ क्यू के बराबर है और कौन देखिए सी भी क्यू के बराबर है, तो कौन सी एफ के बराबर लिख सकते हैं, क्यू और एफ बराबर है, यहाँ भी देखिए क्यू है, तो क्यू के बराबर सी है, तो कौन सी बराबर कौन एफ लिख सकते हैं। तो देखिए अब थोड़ा ध्यान से देखिए, इस त्रिभुज में ए बी सी और डी ई एफ में कौन ए पहले से ही बराबर दिया हुआ था, कौन बी कौन ई के बराबर ये सिद्ध हो गया, ठीक है, और कौन सी कौन एफ के बराबर सिद्ध हो गया। इसका मतलब तीनों कौन बराबर हो गया, तो यहाँ से हम कह सकते हैं इसका मतलब अर्थात, अर्थात का मतलब यानी इसका मतलब त्रिभुज ए बी सी समरूप, समरूप होगा त्रिभुज डी ई एफ के। यही सिद्ध करना था। देखिए यहाँ सिद्ध क्या करना था, समरूप होगा। यहाँ भी कारण दे सकते हैं किस नियम से, तो ए ए ए समरूपता कसौटी, ठीक है, ये कारण दे देना। हेंस प्रूव्ड, इसलिए सिद्ध हुआ। ठीक है, वीडियो अंत करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।